हेलो दोस्तों and welcome back to iDaksh. Apple ने उसके अक्टूबर वाले इवेंट में चार आईफोन्स की जगह एक और प्रोडक्ट लॉन्च किया था, जो कि था Apple का HomePod Mini. Apple का HomePod Mini Apple का एक स्मार्ट स्पीकर है। पहले भी Apple का HomePod करके स्मार्ट स्पीकर आता था, जो कि थोड़े बड़े साइज में बड़े प्राइस के साथ था, मतलब ज़्यादा प्राइस के साथ था। तो अभी Apple ने उसका एक छोटा रूप निकाला है काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस पे। मैं आज आपको इस Video में इसके सारे features बताऊंगा, ये कैसे आपके Apple के इकोसिस्टम में अगर आप एक Apple डिवाइस यूजर हो तो उसके साथ कैसे अच्छे से बैठता है वो भी बताऊंगा, और जो इसका प्राइस है इंडिया में नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज़, उसको ये जस्टिफाई करता है या नहीं करता है वो भी बताऊंगा। तो बिना टाइम वेस्ट करे चलते हैं सीधा Video में। तो Apple का पहले भी एक HomePod आता था इंडिया में बड़े वाले साइज का, जिसका प्राइस यूएस में था थ्री फोर्टी नाइन डॉलर्स, लेकिन इंडिया में उसका प्राइस काफी हम लोग को एज कंपेयर टू डॉलर सस्ते देखने को मिला था। इंडिया में उसका प्राइस हम लोग को देखने को मिला था नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज में। उसकी साउंड क्वालिटी मतलब एकदम नेक्स्ट लेवल थी। अब आजकल स्मार्ट स्पीकर काफी सारे घरों में बहुत ज्यादा एसेंशियल हो गए हैं। जैसे कभी-कभी आप लोग को मतलब आदत हो जाती है उनकी, आपको मतलब उनसे कंटिन्यूस बात करने का, कुछ भी डाउट्स हो उनसे पूछने का, आप कहीं जा रहे हो आपको वहाँ डिस्टेंस पता करना है, आपको अपना मतलब कोई भी कंट्री का टाइम पता करना है, मतलब आपके सारी information आपके पास एक स्पीच पे ही है। एक तरीके से आपका असिस्टेंट आपके साथ में जो एक स्पीच पे ही आपके सारे मदद कर सकता है। जैसे कि आपने फैन लाइट वगैरह ये सब कस्टमाइज करा रखी है स्मार्ट लाइटिंग सिस्टम के साथ, तो वो आप उनको बोल सकते हो ऑन ऑफ करने के लिए, वो भी काम कर देगा। तो एक तरीके से ये लेजी भी बनाता है और एक तरीके से बहुत ज्यादा हेल्पफुल भी है। तो अब बात करते हैं HomePod Mini के बारे में। तो Apple का HomePod Mini हम लोग को बहुत अच्छे छोटे डिजाइन में, स्फेरिकल डिजाइन में देखने को मिला है। साथ ही साथ इसमें जो मैश का फैब्रिक लगा हुआ है वो इसका जो अकॉस्टिक साउंड है उसको अच्छी तरीके से बैलेंस करता है। ऊपर के साइड हमें मिलता है एक बैकलिट डिस्प्ले, जब आप हे siri बोलते हो तो वो एक्टिवेट होता है और उसमें कलर इल्यूमिनेशन आता है। साथ ही साथ ये एक टच डिस्प्ले भी है, आप अगर इसमें एक बार टैप करते हो तो आपका गाना प्ले पॉज हो जाएगा, लॉन्ग प्रेस करके रखते हो तो आपके सीधे एक्टिवेट हो जाएगी, और वॉल्यूम अप एंड डाउन के भी कंट्रोल यहाँ से ही होंगे। और इसके साथ साथ आप वॉल्यूम अप एंड डाउन के कंट्रोल अपनी वॉइस से भी कर सकते हो। बात करते हैं इसके साउंड के बारे में। HomePod Mini में हमें बहुत ही अच्छा साउंड सिस्टम Apple की तरफ से देखने को मिला है। हम लोग को इसमें four range dynamic speaker arrangement देखने को मिलता है, जो कि थ्री सिक्सटी साउंड को सपोर्ट करता है। थ्री सिक्सटी डिग्री साउंड का मतलब ये होता है कि आप उन्हें कोई भी कोने में रख दो या कोई भी फ्लैट साइड पे रख दो तो वो ऑटोमेटिकली अपने रूम के हिसाब से, उस जगह के हिसाब से अपने आप को एडजस्ट कर लेते हैं, ताकि आपको पूरे रूम में किसी भी पार्ट में साउंड में डिस्टर्बेंस नहीं आए। हम लोग को इसके अंदर Apple का एस फाइव चिप मिलता है। Apple का S five chip Apple Watch SE में भी लगा हुआ है, जो कि उसका जो सारा प्रोसेसिंग वगैरह होता है उन सब का काम करता है। एक तरीके से जैसे फोन्स में प्रोसेसर वगैरह लगते हैं, उसी तरीके से Apple उसके हर एक डिवाइस में अलग अलग टाइप के चिप्स डालता है, जो कि हर एक प्रोडक्ट का अपना अपना काम करते हैं। और HomePod Mini में अगर आप एक रूम में दो दो स्पीकर रखते हो तो वो ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाते हैं और आपके लिए स्टीरियो क्वालिटी का साउंड देते हैं। जैसे कि बाकी स्मार्ट स्पीकर्स की तरह आप इसमें अपने जो भी फेवरेट एप्लीकेशन है गाने की, उसमें आप अपने सॉन्ग्स प्ले कर सकते हो, चाहे वो Apple म्यूजिक हो, अमेजन प्राइम Video हो, या बाकी जितने भी सारे थर्ड पार्टी सॉन्ग्स एप्लीकेशन है। और अगर आपने अपना फोन भी इसके साथ कनेक्ट कर रखा है तो वो आपके कॉल लगाने में हेल्प करेगा, आपको किसी को मैसेज भेजना है उसके लिए काम आएगा, आपके कैलेंडर रिमाइंडर सेट करने में काम आएगा। आपको अगर पूछना है कि मुझे इस डिस्टेंस से उस डिस्टेंस जाने में कितना टाइम लगेगा, वो भी Apple मैप्स की मदद से आपको ये बताएगा। और अगर आपका आईफोन इधर उधर घर में कहीं रख दिया है तो आपके फोन को भी फाइंड my iPhone की मदद से ढूंढ लेगा। इसका जो मुझे बहुत अच्छा फीचर लगा वो है इंटरकॉम। इंटरकॉम फीचर क्या होता है, जैसे अगर आपके सारे घर में होम पॉड्स लगे हुए हैं, चाहे वो हॉल में हो, चाहे आपके बच्चों के बेडरूम में हो या कहीं भी हो, अगर आपको हॉल से कुछ बोलना है तो चिल्लाने बिल्लाने की जरूरत नहीं है। इसमें आपको सारे फंक्शंस मिलेंगे, वन टू ऑल। इसका मतलब आप अगर एक जगह कहीं बैठे हो और अगर आपको सबको कुछ मैसेज भेजना है तो वो आपकी वॉइस रिकॉर्ड करके वो मैसेज बाकी इंटरकॉम्स में भेज देगा। और इसमें एक और फंक्शन है वन टू वन। अगर आपको समझ लो अपने हॉल से या बेडरूम में ही मैसेज देना है तो सिर्फ आपको बोलना है send a message to bedroom, तो फिर वो आपका जो वॉइस है वो सिर्फ आपके बेडरूम में ही भेजेगा। ये मुझे काफी अच्छा फीचर लगा होमपॉड का। और अब मैं आपको बताता हूँ कि homepod mini आपके इकोसिस्टम के साथ कैसे बैठता है। आपको जरूरत नहीं है इंटरकॉम यूज करने के लिए सिर्फ घर में ही रहना जरूरी है। अगर आप अपने ऑफिस वगैरह में हो, आपके कार प्ले यूज कर रहे हो, उधर से आप siri को बोल सकते हो send a message to everyone, तो फिर वो ऑटोमेटिक्स आपके जितने भी सारे फैमिली मेंबर्स हैं उनके Apple डिवाइस पे रिमाइंडर भेज देगी, या तो आपका जो वॉइस रिकॉर्डिंग है वो भेज देगी। तो ये इंटरकॉम फीचर मुझे बहुत ही अच्छा लगा। अगर सब लोग घर पे नहीं है तो वो उनके Apple डिवाइस पे वो इंटरकॉम का जो भी कमांड है वो सुन सकते हैं, या तो अगर वो लोग घर पे हैं तो वो उनके होमपॉड में कमांड सुन सकते हैं। इसमें हमें एक और चीज़ देखने को मिलती है, अगर इसमें कोई गाना प्ले हो रहा है और अगर आपको गाना अपने मोबाइल में ट्रांसफर करना है या तो जानना है कि ये कौन सा गाना है, तो आपको सिर्फ अपना आईफोन उसके पास लेके जाना है, तो वो ऑटोमेटिक गाना डिटेक्ट कर लेगा और आपके फोन में भी वो गाना आ जाएगा। आप उसे वहां से भी बजा सकते हो, वहां डाउनलोड कर सकते हो और कभी फ्यूचर में भी उसे सुन सकते हो। जिस चीज के लिए Apple जाना जाता है वो है प्राइवेसी। ये आपकी प्राइवेसी इतनी अच्छी तरीके से मेंटेन करता है। Apple बोलता है कि जब तक आप कमांड नहीं दोगे हे siri का, उसके बिना आपकी वॉइस आपके घर से बाहर नहीं जाती है। और साथ ही साथ अगर आपने अपना iCloud आईडी इसके साथ कनेक्ट नहीं किया है तो ये सिर्फ एक इंडिपेंडेंट स्पीकर जैसा ही काम करेगा। आपको कोई जरूरत नहीं है आपका iCloud आईडी इसके साथ कनेक्ट करने के लिए। अगर आप इसे ऐसे भी यूज करना चाहते हो तो उसमें भी homepod mini बहुत अच्छी तरीके से काम करेगा। बीच में बाकी ब्रांड्स के जो स्मार्ट स्पीकर्स आते हैं उनके लिए ऐसे रूमर आए थे कि ये ट्वेंटी फोर सेवन हमारी बातें सुनते रहते हैं, हम जो भी घर में बात करते हैं और वो उनके डेटाबेस तक पहुंचाते हैं, पता नहीं मेरे को भी तो ढंग से याद नहीं है। लेकिन इस चीज़ों का Apple ने इसके लॉन्च होने से पहले ही जस्टिफाई कर दिया कि आपके घर से बाहर इसकी वॉइस नहीं जाती है। हम लोग को homepod mini में एक और चीज देखने को मिली जो कि है पर्सनल अपडेट्स। पर्सनल अपडेट्स में क्या होता है, जैसे अगर मैंने कुछ मेरे रिमाइंडर्स वगैरह सेट कर रखे हैं, मेरी मीटिंग्स वगैरह सेट कर रखे हैं, तो फिर वो मेरी चीज मेरे को ही बताएगा। अगर मेरा ब्रदर या कोई उससे पूछता है hey Siri tell my reminders, तो फिर वो उसी के रिमाइंडर्स उसको ही बताएगा। तो ये बहुत ही अच्छी चीज देखने को मिली हम लोग को homepod mini में। तो homepod mini अलग-अलग पर्सन की, आपके सारे फैमिली मेंबर्स की वॉइस अलग-अलग तरीके से रिकॉग्नाइज करता है और आपके हिसाब से आपके पर्सनल अपडेट्स आपको बताता है, और ये आपके अपडेट्स आपको ही बताएगा, दूसरे को नहीं बताएगा। ये बात रही प्राइवेसी की। बात करते हैं इसकी प्राइस के बारे में। यूएस में ये लॉन्च हुआ है नाइनटी नाइन डॉलर्स पे और इंडिया में इसकी प्राइसिंग है नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज। मैं अभी गूगल होम यूज करता हूँ और वो खुद मैंने लिया था टेन थाउजेंड रुपीज का। अगर आप मेरे से पूछो कि टेन थाउजेंड रुपीज क्या वर्थ है इस स्पीकर को पे करने के लिए, मैं बोलता हूँ हाँ, क्योंकि जिस तरीके से आप इसको अपने Apple के इकोसिस्टम में अच्छे से इंटीग्रेट कर सकते हो, आपको प्राइवेसी टॉप नॉच मिलती है, Apple प्राइवेसी के लिए जाना जाता है, तो उसके लिए मुझे लगता है टेन थाउजेंड रुपीज़ वर्थ है इस स्पीकर को पे करने के लिए। और रही बात इसके साउंड क्वालिटी वगैरह की, तो मैंने अभी तक इस स्पीकर का साउंड क्वालिटी सुना नहीं है, लेकिन जिस तरीके का साउंड क्वालिटी Apple बोलता है कि इसमें बहुत ही अच्छा क्वालिटी है, स्टूडियो क्वालिटी साउंड है। अब देखते हैं जब जैसे ही ये स्पीकर लॉन्च आएगा मैं इस पर भी एक video बनाऊंगा। I hope guys आपको HomePod Mini का video बहुत अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब कर देना और इस video को शेयर कर देना। अगर आपको कोई भी तरह का डाउट्स हो आप वो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं आपके हर एक सवाल का बहुत अच्छे तरीके से जवाब दूंगा।